नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जामिया मिलिया इस्लामिया में इस साल जो बीएड जनरल में डिस्टेंस मोड में जो एडमिशन होने थे उसकी दोस्तों अभी तक चार लिस्ट आ चुकी है सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की, और इसी के साथ साथ जामिया ने यहाँ पर पांचवी लिस्ट भी निकाल दी है। तो लिस्ट को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको गूगल पर जामिया मिलिया इस्लामिया सीओई यहाँ पर सर्च करना होगा और ये आपकी जामिया मिलिया इस्लामिया की कंट्रोल ऑफ एग्जामिनेशन की वेबसाइट का होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, सारी जितनी भी अभी तक लिस्ट आई हैं वो सारी लिस्ट यहाँ पर डली हुई है। सबसे नीचे BEd list of selected candidate, ये पहली लिस्ट थी, इसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और दोस्तों जामिया मिलिया इस्लामिया ने यहाँ पर फिफ्थ लिस्ट भी जारी कर दी है। आइए देख लेते हैं कि किस किस कैंडिडेट का इस फिफ्थ लिस्ट में यहाँ पर सिलेक्शन हो गया है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके की ये लिस्ट है आपके सामने। एडमिशन का प्रोसेस वही है दोस्तों, हम पिछली चार वीडियो यहाँ पर बना चुके हैं लिस्ट को लेकर और एडमिशन प्रोसेस को लेकर। उन चारों वीडियो का लिंक दोस्तों आपको हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी साथी इस लिस्ट में सिलेक्ट हो चुके हैं उनको एडमिशन के रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता देता हूँ। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, इस यहाँ पर लिस्ट में जितने भी ये डॉक्यूमेंट आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं ये सारे डॉक्यूमेंट एज इट इज़ आपको लेकर जाने हैं जैसा कि यहाँ पर लिखा है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात बात जो है जो मैं हर वीडियो में बताता हूँ एडमिशन के रिगार्डिंग, जो साथी पहली बार एडमिशन लेने जाएंगे वहाँ पर दोस्तों आपको जो फीस की पेमेंट है बीस हज़ार रुपये की ऑनलाइन पेमेंट करनी है। ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए दोस्तों आपको डेबिट कार्ड के थ्रू वहाँ पर पेमेंट करनी होगी। तो जो भी डेबिट कार्ड आप लेकर जाने वाले हैं एडमिशन के लिए उसकी जो लिमिट है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन की उसको एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए ताकि वहाँ पर आपको दिक्कत या परेशानी का सामना ना करना पड़े। मान लीजिए आपके कार्ड की लिमिट दस हज़ार रुपये है और वहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये की पेमेंट करनी है तो उस समय वो बीस हज़ार रुपये की पेमेंट नहीं हो पाएगी और आपका एडमिशन प्रोसेस वहाँ पर बाध्य हो जाएगा। तो जो भी कार्ड आप लेकर जाने वाले हैं उसको उसकी जो लिमिट है वो घर से ही चेक करके लेके जाएं और आसानी से अपना एडमिशन आप ले पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो लिस्ट आई है इसमें एडमिशन लेने की जो लास्ट डेट यहाँ पर रखी है, यहाँ पर लिखा है admission formalities are to be completed by selected candidates on छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस अप टू एक पी एम। छब्बीस तारीख तक का आपके पास टाइम है, एक बजे तक आप यहाँ पर एडमिशन के लिए Jamia Millia Islamia centre for distance and online education जाकर एडमिशन ले सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं एडमिशन के लिए। अब बात कर लेते हैं कौन कौन यहाँ पर सिलेक्ट हुआ है। इसमें दोस्तों सिलेक्शन सिलेक्टेड कैंडिडेट्स भी हैं नए, और जो पुराने सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनको उनका जो लर्नर सपोर्ट सेंटर है जिसे एलएससी बोलते हैं उसको अपग्रेड भी किया गया है। जैसे कि पहले पेज पर यहाँ पर अपग्रेडेशन लिस्ट है, यहाँ पर इस कैंडिडेट का जो सेंटर था वो अपग्रेड कर दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों सिलेक्टेड कैंडिडेट है जनरल कैटेगरी से, इसका रोल नंबर लिखा है, प्रेफरेंस सेकंड थी, इनको दर्श कॉलेज मिला है। ये भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है तो बालाजी कॉलेज में, असीम सिद्दीकी कॉलेज में यहाँ पर दो कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है और अल्फला यूनिवर्सिटी में दो नए कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। इसके बाद आईपीजे कॉलेज में दोस्तों चार कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है।
भारतीय प्रशिक्षण संस्थान दोस्तों अलवर में यहाँ पर भी तीन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है और सरस्वती कॉलेज में दोस्तों एक कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ ही सीटें बच रही थी जिनमें इन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन यहाँ पर फिफ्थ लिस्ट में दिखाया जा रहा है। अगर दोस्तों ये जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर रोल नंबर लिखे हैं इस लिस्ट में और ये स्टिपुलेटेड टाइम में अपना एडमिशन प्रोसेस पूरा नहीं करते हैं और सीटें खाली रह जाती हैं, तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आगे भी एक या एक लिस्ट आ सकती है जिसमें इनके बाद वाले कैंडिडेट्स का यहाँ पर नाम हो सकता है, अगर इस लिस्ट के बाद भी सीटें खाली रह जाती हैं तो। तो दोस्तों इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिए कर दीजिए ताकि ये जितने भी कैंडिडेट्स का रोल नंबर इस लिस्ट में लिखा है उन तक ये जानकारी पहुंच जाए। कई बार ऐसा होता है कि साथी यहाँ पर पहली लिस्ट में नाम ना आने पर एक या दो लिस्ट तक ही वेट करते हैं और उसके बाद वो उम्मीद छोड़ देते हैं कि उनका एडमिशन नहीं होगा। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर पाँच लिस्ट आ चुकी हैं जामिया में टोटल। इस बार ही पाँच लिस्ट आई है दोस्तों, नहीं तो तीन या चार ही लिस्ट आती है मैक्सिमम, लेकिन इस बार सीटें खाली रह गई हैं तो पाँच लिस्ट आई हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर कर दी कर देंगे ताकि जिन जिनका भी यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है वो इस अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें और अपना रोल नंबर देखकर टाइम से एडमिशन ले लें। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी और ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सिलेक्टेड कैंडिडेट्स तक ये जानकारी पहुँच जाए। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी कमेंट्स का सही सही आंसर दे पाएँ। दोस्तों ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।